Hi friends, कैसे हैं आप सब। Desi cooking में आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बिग साइज गरई मछली रेसीपी। ये बड़ा साइज गरई मछली है। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, बनाना बहुत आसान है, आप आसानी से इसे बना सकते हैं। ये भैया हैं जो पास के नदी से बिग साइज गरई मछली मार कर लाए हैं। इसे अच्छे से साफ़ करेंगे। गोईठे का पानी डालकर ये साफ़ करेंगे, इससे ऊपर का स्किन अच्छे से निकल जाता है। मछली अच्छे से साफ़ हो गया है ऊपर से। अब इसे पीछे से भी काट लेंगे और अंदर का बेस्ट पार्ट को बाहर निकाल लेंगे। ये बिल्कुल फ्रेश हो गया है। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक डालेंगे, सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा सरसों तेल। तेल को गर्म होने देते हैं। अब इसमें मछली को डालकर भूनेंगे। अब इसमें ऊपर से थोड़ा सा एक चम्मच के आसपास तेल डाल देते हैं ताकि मछली जले नहीं। एक साइड से भुंजा गया है, इसे पलटकर दूसरे साइड से भूंज लेंगे।
थोड़ा सा तेल और डालते हैं ऊपर से। मछली दोनों साइड से अच्छे से भुंजा गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। इसी तरह बचे हुए मछली को भी भूंज लेंगे। हमने सभी मछली को भूंज लिया है। अब कढ़ाई में डालेंगे सरसों तेल। इसमें डालेंगे थोड़ा सा मेथी दाना। मेथी को हम पक देंगे। अब इसमें डालेंगे पिसा हुआ सरसों। इसे थोड़ा भूंज लेंगे। अब इसमें डालेंगे पिसा हुआ अदरक और लहसुन। सभी को मिक्स करते हुए भूनेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हल्का ब्राउन कलर होने तक इसे हम भूनेंगे। आप देख सकते हैं हल्का ब्राउन कलर हो गया है मसाला का। अब इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर भूनेंगे और मसाला को अच्छी तरीके से पकने देंगे। आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से पक गया है, साइड से तेल छोड़ रहा है। अब इसमें हम ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। ग्रेवी के लिए पानी आप अपना अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
मसाला को अच्छी तरीके से पानी में घोल लेते हैं। ग्रेवी में एक उबाल आने तक हम वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आ गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब इसमें भूंजे हुए सभी मछली को हम डाल देंगे। इसी तरह हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए पकने देंगे। 20 मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स। अब इसे हम चूल्हे से उतार लेते हैं। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसे एक थाली में हम निकाल लेते हैं। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। ये बिल्कुल देसी स्टाइल में मछली बना है फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। खाते पीते रहिए, मस्ती में रहिए।